और भी नई रेसिपीज देखने के लिए सब्सक्राइब कीचिए शालनी रस्तोगी इस किचन और दबाएं बैल आइकन और देखिए मेरी नई रेसिपीज तुरंद हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे किचिन गार्डन में आज मैं आपको लसन के आलू बनाना बताऊंगी इसके लिए जरुद होगी हमें ताज दनिय की जो हम आज अपने किचिन गार्डन में से तोड़ेंगे तो आई ये शुरू करते हैं उसको तोड़ना ये हो रहा ह हमारे गार्डन में धनिया इसको हम काटना चुरू करेंगे आप चलते हैं आप चलते हैं अपने किचिन की जहां अब sucks बनाई गया इसके लिए हमे सबसे पहले लेंगे 2 बड़ी प्याज इसको मैने स्लाइस में कटकर लिया दो लस्षन Drake को भी मैने चील लिया ए तीन सो ग्राम हालो जिसको ही मैने कटकर लिया है जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैने बहूत ज्यद्धा देनिया कटा है बहुत साद्धा धनिया मेरेपास है अब आप देख रहाएं कि इसमें जो भी तिंक्य होंगे या अझा सब्सक्राना होगा उसको हम साख लेंगे और इसको ये गहरे पानी में के गाटना ऐसमें दोने के बाद इसको कट कर लेंगे थोड़ा मोटा-मोटा काटेंगे इस तरीके से कातना शुरू करेंगे हैं भूद्वोप कटने का अगरत बार बारी को जरुदा नहीं है है सारा दनिया कड़ जाने के बाद अब हम कड़ाई को गरम करेंगे अब कड़ाई को गरम करने के बाद डालेंगे उसमें दो बड़े चम्मच सर्सो के तेल के और तेल को गरम होने देंगे, इसके बाद इसमें डालेंगे लसन की कलिये, और इसको थोड़ा सा बून लेंगे, इसके बाद इसमें डालेंगे अधरखे टुकड़े, इसके बाद डालेंगे इसमें प्यार, और इसको भी इसके असाथ हम बून लेंगे, प्याज हमारी बुनने लगी है अब इसमें डालेंगे हरी मिट्स इसके हमने टोड़े करके रखे ले इसको भी इसके साथ बुन लेंगे अब प्याज उपर देंगे साइड में इसमें डालेंगे थोड़ा का पानी और आप दालेंगे आलू और डालेंगे नमक अब इसमें थोड़ा सा पाने और डालेंगे अब इसको अब गलने के लिए हम रख देंगे अब इसको चेक करके देखेंगे क्या आलू हमारे गल गया है या नहीं अब इसमें डालेंगे धनिया यह एक तरह से दनिया की भूजी बन गई है और हमारा जो खर में धनिया बहुता है जाता है उसका भी डिस्पोजल हो जाता है इसमें अब इस दनिया डालने के बाद अब इसको भूनना शुरू करेंगे लगतार इसको चलाते रहेंगे इस तरह करेंगे दनिया को में गलाने के दुचरूरत होती नहीं है बस थोड़ा आप देखेंगे इसमें बहुत प्यारी सी खुश्बू आ रही है धनिया की लस्टन की और इसको बनाना भी कितना असान है गैस को तेज कर देंगे और जो इसमें खलका सा पानी है उसको हम सुखा लेंगे इस तरह से पानी सुखाने के बाद हमारे लस्टन दनिया की आलू तैयार है जैस को कर देंगे बहुत अब यह सर्व करने के लिए तैयार है अब यह अब करने के लिए तैयार है